अगर आप ज़मीन खरीदने वाले हैं या फिर फ्यूचर में ज़मीन खरीदने की सोच रहे हैं तो आप एकदम सही जगह पर आए हैं। यह वीडियो आपके लिए ही है। अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हैं तो ज़मीन की रजिस्ट्री में कितना रुपया खर्च होगा, कहां कहां पर पैसे देने पड़ेंगे, सब कुछ एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel learn with lekhpal में स्वागत है। आशा करते हैं कि आप लोग हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। मेरा नाम विकास मौर्य है और मैं रेवेन्यू डिपार्टमेंट में एज ए लेखपाल पोस्टेड हूँ। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर हम किसी पुरुष के नाम पर ज़मीन की रजिस्ट्री ना करा करके किसी महिला के नाम पर ज़मीन की रजिस्ट्री कराते हैं तो हमें कितने रुपयों की बचत होगी। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र की stamp duty का रेट क्या-क्या है। उसके बाद स्टाम्प फीस और registration fees में कुल कितना रुपया खर्च होगा यह भी देखेंगे। और सबसे अंत में मैं आपको बताऊंगा कि आप भी कैसे वकील लोगों की तरह ज़मीन की रजिस्ट्री का कुल खर्चा निकालना सीख जाएंगे। इसके बाद आपको रजिस्ट्री कराने के लिए किसी दलाल और वकील की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। इसे बीच में इसकी बिल्कुल ना करिएगा, लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इतना सब जानने के बाद अब हम जानेंगे कि यूपी में stamp duty और registration fees का रेट क्या है। तो यूपी में registration fees आपके द्वारा खरीदे जा रहे plot के circle rate का या मार्केट रेट का जो भी ज़्यादा होगा उसका एक परसेंट लगेगा। अब यहीं पर आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मैंने अभी-अभी आपको बताया कि registration fees circle rate या मार्केट रेट जो भी ज़्यादा होगा उसका एक परसेंट लगेगा, यह नियम है। लेकिन प्रैक्टिकल में मार्केट रेट चाहे जितना हो, सभी लोग circle rate से ही stamp duty और registration fees का पेमेंट करते हैं, क्योंकि जनरली हर जगह मार्केट रेट circle rate से ज़्यादा होता है। अगर हम मार्केट रेट से stamp duty और registration fees का पेमेंट करेंगे तो हमारा खर्चा ज़्यादा आएगा। अब आइए देखते हैं कि यूपी में स्टाम्प रेट क्या है। तो अगर कोई पुरुष किसी ग्रामीण इलाके में ज़मीन खरीद रहा है तो ज़मीन की जो टोटल वैल्यू बनेगी circle rate के हिसाब से उसका पाँच percent as a stamp duty उसे देना होगा। और अगर वही अर्धनगरीय क्षेत्र में खरीद रहा है तो प्रॉपर्टी की टोटल वैल्यू जो बनेगी circle rate के हिसाब से उसका छः परसेंट देना होगा। और किसी शहरी क्षेत्र में, नगरीय क्षेत्र में खरीद रहा है तो सात परसेंट। और महिलाओं के लिए ही रेट ग्रामीण में खरीद रही हैं तो चार परसेंट, अर्धनगरीय में खरीद रही हैं तो पाँच परसेंट और किसी शहर में खरीद रही हैं तो छः परसेंट होगा। लेकिन अब <clears throat> इसमें एक पेंच है, अगर खरीदी जा रही ज़मीन की कीमत दस लाख से ज़्यादा है तो महिलाओं को कोई छूट नहीं मिलती है। आप इसे एक एग्जाम्पल समझिए। मान लीजिए कोई महिला plot खरीद रही है जिसकी टोटल वैल्यू circle rate के हिसाब से बीस लाख रुपए है, तो उस महिला को कोई छूट नहीं मिलेगा। जो रेट पुरुष देगा वही रेट महिला देगी, ठीक है। और अब circle rate के बारे में मैं आपको क्या बताऊं, इसमें लिखा हुआ है इस स्लाइड में, आप आराम से पढ़ लीजिएगा, डिटेल में लिखा हुआ है, ठीक है।
अभी लास्ट स्लाइड्स में हमने देखा कि यूपी में registration fees और stamp duty किस रेट से लगते हैं। आइए अब हम इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि आप किसी ग्रामीण क्षेत्र में कोई खेत या plot ले रहे हैं जिसका circle rate के हिसाब से वैल्यू 20 लाख रुपए है और वह plot कोई पुरुष ले रहा है। क्योंकि circle rate 20 लाख रुपए है तो इसलिए महिला या पुरुष कोई भी ले, circle rate में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगर यहीं पर प्रॉपर्टी की वैल्यू 10 लाख या इससे कम होती तो महिला का अलग रेट लगता और पुरुष का अलग रेट लगता। तो आइए हम इसकी कैलकुलेशन करना सीखते हैं। मान लीजिए कि आप किसी ग्रामीण क्षेत्र में कोई खेत या plot ले रहे हैं जिसका circle rate 20 लाख रुपए है, तो registration fees की गणना करने के लिए आप 20 लाख का 1% निकालेंगे जो कि 20,000 आएगा, क्योंकि 1% ही registration fees लगती है। और stamp shulk 20 लाख का 5% निकालेंगे, 5% इसलिए क्योंकि कोई पुरुष ले रहा है और ग्रामीण क्षेत्र में ले रहा है। वैसे 20 लाख प्रॉपर्टी वैल्यू है तो महिला पुरुष कोई लेती, रेट एक ही लगता 5%। या ग्रामीण क्षेत्र में लेंगे 5%, अर्धनगरीय में लेंगे 6% और शहरी क्षेत्र में लेंगे 7%। तो यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र में लिया जा रहा है तो 20 लाख का 5% आया 1 लाख। टोटल कॉस्ट आ गई एक ज़मीन खरीदने की 1,20,000 रुपये। अगर आप 20 लाख का कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो आपको 20 लाख रुपए पेमेंट करना होगा जिससे खरीदेंगे वह, और 20,000 रुपये registration fees और 1 लाख रुपए stamp shulk, अर्थात 20 लाख हुआ और 1,20,000 ये। इसके बाद 10-20 हज़ार रुपये आपके और खर्चा होंगे जो कि आपको दस्तावेज लेखक को देने होंगे, वकील को देने होंगे। टोटल खर्चा आपका निकल आएगा इतने में। अब आपको मैं यहीं पर कुछ पते की बात बताता हूँ। अक्सर स्टाम्प पेपर बनवाते समय यह देखा गया है कि दस्तावेज लेखक या वकील जो भी रजिस्ट्री के पेपर तैयार कर रहा है वह stamp shulk और रजिस्ट्री शुल्क के साथ साथ अपनी फीस भी इसी में जोड़कर बता देते हैं। वकील या दस्तावेज लेखकों के द्वारा ऐसा कर देने पर आप यह नहीं जान पाते हैं कि इन्हों पे, इन्होंने पेपर तैयार करने के बदले में आपसे कितनी फ़ीस ले ली है। तो आप उस दस्तावेज लेखक या वकील से कहिए कि भैया हमें अपनी फ़ीस अलग बताइए, स्टाम्प फीस अलग, रजिस्ट्रेशन की फ़ीस अलग और अपनी फ़ीस अलग बताइए। जब आप वो आपको अपनी फ़ीस अलग बताएंगे तो आप उसमें बार्गेनिंग करके उनकी फ़ीस को कुछ कम करा सकते हैं। अदरवाइज ये दस्तावेज लेखक एक ही में जोड़ के आपको काफ़ी ठग सकते हैं। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा।